सब्सक्राइब और पारे हम जब परकांग करने की बारे में बारे सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें हम करते लो हम वह लिगार देखते हैं कोई music सुनते हैं या कोई game खेलते हैं तो यह सभी क्या होता है इससे हम एक दप fresh feel करते हैं तो पिक्निक पे और अच्छी तरह से गर पाएं. तो बच्चो बच्चे जो होते हैं, उन सब को खेलना बहुत पसंद होता है. तो जो आउटडोर गेम होते हैं, जो घर के बाहर खेले जाते हैं, उनको खेलने के लिए बच्चो को उनकी एनरजी की जरुत होती है. और इससे वो बहुत ज़्यादा खुश भी होते हैं और उनको अपने दोस्तों से मिलने का मौका भी मिलता है तो गेम्स जो होते हैं वो fun है, गेम खेलना बहुत मज़ा आता है गेम खेलने से तो आंटी loves going to school, आंटी जो है उसको school जाना पसंद है और वो पढ़ने और नईने चीजों को सीखना बहुत पसंद करता है बट he also enjoys playing different games and sports लेकिन वो अलग-अलग game और sport को भी खेलना बहुत पसंद करता है high school में उनके बहुत बड़ा playground है अंटी और उसके जो class के साथी है, class के बच्चे है वो bangalwar और friday को खेलना पसंद करते हैं इसलिए क्योंकि उनके जो games period होते हैं वो bangalwar और friday को ही होते हैं इस period, game के period में बच्चे cricket खेलते हैं, basketball, football, ko-ko, यह सब games खेलते हैं कुछ बच्चे होते हैं जो indoor game खेलना पसंद करते हैं जैसे chess, loo, caram, scrabble, school sport जो room है उसमें बहुत सारे equipment हैं जैसे football, cricket, gear, net तो बच्चे जो होते हैं वो bat, ball, racket, shuttlecock और दूसरी चीजें sport teacher से लेकर game spirit में खेलते हैं और उसके बाद उन्हें लोटा देते हैं तो इस तरह से school में बच्चे रचित जो है वो anti का classmate है class में पढ़ता है उसके साथ उसका एक pair जो है वो polio से प्रभावित है और इस वज़े से वो लंगड़ा कर चलता है लेकिन वो भी उसके साथ but that does not stop him from playing लेकिन इसकी वज़े से वो ऐसा नहीं है कि वो खेलता नहीं है उसके class के साथ ही भी उसके साथ खेलना पसंद करते हैं और वो सब game में उसको include करते हैं इसके बाद playing fairly, fairly मतलब हमें एकदम इमानदारी के साथ game खेलना चाहिए बच्चो केविन और उसके दोस्त जो करते हैं कभी कभी क्या होता है कि उनके बीच में लडाईयां भी हो जाती है और वो बहुत अच्छे उनके जो principle है वो बहुत ही अच्छे principle है यह मतलब सिद्धान जो है उनके बहुत अच्छे हैं और यदि वो आपस में किसी बात को लेकर उनमें जगड़ा हो जाता है तो लड़ने की बज़ाए वो पहले एक दूसरे से बात करते हैं फिर किस बारे में लड़ाई हो रही है उस बात को अपस में डिसकस करते हैं उसके बारे में सलाम अशुरा करते हैं तो उनको एक उसका हल मिल जाता है और फिर वो अपने इसपोर्ट टीचर के पास जाकर उनसे उनकी मदद लेते हैं तो इस तरह से बच्चे खेलना पसंद कर खेलना चाहिए बच्चों को मिसिस कोमल जो है वो उनकी फिजिकल एजुकेशन टीचर है वो उने बताती है उनके साथ प्रॉब्लम डिसकस करती है उनकी समस्या को समधान बताती है उन्होंने उनको बताया है कि negotiation is the best way to solve a problem हमें negotiate कर लेना चाहिए मतलब bargain कर लेना चाहिए हमें थोड़ा सा हम कम कर लेते हैं अपनी बात को थोड़ा सा दूसरा कर लेते हैं तो हमें एक solution मिल जाता है तो ऐसे जैसे वो instruction को उनके जो वो कहती है उनको मानते हैं और जब वो किसी problem में होते हैं तो वो बैठ जाते हैं और एक leader चुनते हैं अपना एगनेता चुनते हैं वो leader जो है उनकी समस्याओं को लिखता है और फिर हर एक problem को discuss करके उसका solution बना लेते हैं इस तरह से solution जो होता है जिस solution के लिए जादे लोग मानते हैं वो उसको मान लिया जाता है और लागो कर दिया जाता है इस तरह से वो अपने decision को क्रियाद मेद करते हैं केविन्स ग्रूप जो है वो उसमें लड़कियां और लड़के दोनों है और उनकी एक उनका friend है रोबिना वो state level swimmer है स्टेट लेविल पर swimming करता है और एक दिन केविन और उसके जो ग्रूप के बच्चे थे वो प्लेग्राउंड में गए और वाप पर कुछ दूसरे ग्रूप के बच्चे खेल रहे थे अगले दिन वो भी they found the same group playing अगले दिन भी उन्होंने देखा कि वो ही बच्चे खेल रहे हैं तो जब केविन ने पूछा उनको भी खेलने दे तो उन्होंने मना कर दिया तो इस तरह से नहीं होना चाहिए उसको भी मतला इस तरह की problems आती है स्कूल में तो हमें उनका समस्दारी से solution निगालना चाहिए उसके बाद woman power तो बच्चो एक विश्वास होता है कि लड़कियां जो हैं वो उतना अच्छा नहीं खेल सकती जितना लड़के खेलते हैं लेकिन ऐसा सच नहीं है जैसे कि आपने देखा होगा बड़े-बड़े प्लेयर सानिया मिर्जा टैनिस की स्पेशलिस्ट है करना मलेश्वरी वेट लिफ्टिंग की पिटी उश्या एथलिटिक्स की अंजु बॉबी जोर लॉंग जम्प की अंजली भगावत शूटिंग की और उन्होंने बहुत सारे medal देते हैं इ lingering level पे उन्होंने सिध कर दिया है कि लड़किया जो है वो भी बहुत अच्छी विजेता हो सकती हैं किसी भी गेम में इसके बार एक साथ खेलने की जो शक्ति होती है उसके बारे में हम पड़ते हैं हम पर एक स्टोरी बताई गई है इस बात को समझाने के लिए कि माई सिस्टर तारा तारा को हाउस गेम जिसे घर घर जो चोटे लड़कियां खेलती हैं वो खेलना पसंद है किचन सैट से और वो बहुत सारे जो टॉइस होते हैं उनको एकटा करना उसको बहुत अच्छा लग इंज्जोय करता हूँ शुरुवात में मेरे दोस्त यह सब लड़कियों के साथ खेलना पसंद नहीं करते थे लेकिन अब मेरे फ्रेंड्स भी यह महसूस करते हैं कि सारे गेम में स्किल की जरत होती है और लड़कियां और लड़के दोनों एक साथ कोई भी गेम खेल सकते ह तो खेलने के अलावा मेरी बहन और मैं स्टोरी बुक्स भी पढ़ते हैं एक साथ टीवी देखते हैं स्टोरी सुनते हैं अपने पैरेंट से इसके बाद घर में क्या-क्या चीज़े खेल सकते हैं घर में बच्चों शाम के समया आलिया जो होती है वो घर के पास जो पार्क है वहार पर जाती है खेलने के लिए ब millor और वहाँ सारे बच्चे हो där होते हैं कुछ बच्चे होते हैं जो पतग उड़ा से हुटे हैं जो जूल möरे रहे होते हैं कुछ होते हैं जुपम्छुपाई खेल रहे हैं हौप्सकॉच बश्के बासकेट वॉल भी खेल रहे होते हैं और किशन जो है उसको वो आलिया के घर में जो helper है उसका बेटा है और वो भी उनके पड़ो उसके बच्चों के साथ खेलता है किशन spinning tops लटू घुमाने में इसको परफेक्ट है वो उसकी सब techniques उसको पता है वो एक अच्छा पतंग उड़ाता है पतंग उड़ाने का जब competition होता है 15 अगस्त को बच्चों का तो किशन उन ग्रूप का लीडर बनता है तो भारत में ऐसी बहुत सी जगे हैं जहांपर लोग 15 अगस्त को इंडिपेंडनस डे को पतंग उड़ाते हैं इसके बाद बच्चों हम मेले में enjoy करते हैं जिसे हम fair भी बोलते हैं तो मेला मतलब क्या होता है कि बहुत सारे लोग जब इखटा होते हैं मिलते हैं मेले में तो भारत के जो गाव हैं उनमें ज्यादे तर मेले लगते हैं और उसकी कोई एक खास importance होती है छोटे-छोटे दुकाने लगी होती हैं जहां पर लोग चीजे अपनी बेच सकते हैं अलग-अलगतर है कि जूले होते हैं लोग वहाँ पर दूर-दूर से जगह से आते हैं और enjoy करते हैं इसके बाद हम और कहां मनरंजन करते हैं अपना circus में बच्चो मेले का main attraction होता है circus circus में रिशव और रागिनी जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा excited हैं बहुत ज़्यादा खुश हैं circus में जाने के लिए रिशव और रागिनी circus tent के अंदर घुशते हैं तो वो देखते हैं कि बहुत सारे लोग पहले से इहाँ पर बैठे हुए हैं उसके अंदर और जल्दी ही दो जोकर आ जाते हैं अरेना में बहुत सारे को जगलिंग करते हैं वह हशालते हैं कैज करते हैं और जोए नकल उतारने की कोशिश करता हैं दूसरा वाला लेकिन वह फेल हो ाते है एक बार उसकी बोल गिर जाती है तो लोग हस्ते लगते हरेक बार उसकी बॉल गिर जाती है तो लोग हस दे है अगले, इविंट पे क्या होता है एक लड़की आते है वह एक पह ये वाली साइकिल को चला रही होती है दूसरी लड़की कॉप और सौसर को फूरी ट्रॉली लेकर आती है, उसके पीछे-पीछे आती है और वह सारे कॉ को पहली लड़की के सिरपर रखती है और वो लड़की साइकल चलाते चलाते उनका पॉर सोसर प्लेट्स का बैलेंस बनाती है तो हर एक कोई ताली बजाता है तो ट्रैपेज आर्टिस्ट जो होते हैं वो लास्ट आइटम परफॉर्म करते यह सबसे आखरी में आता है वाला शो तो रागनी और रिषभ जो हें उसके बाद खुशी-खुशी घर वापिस आ जाते हैं इसके बाद आजकल amusement parks होते हैं, amusement park मतलब manonjan के लिए पार्क होते हैं, जो कि एक theme park होते हैं, उनकी एक theme होती है, उसको बनाने के लिए, theme park में बहुत सारी rides होती हैं, जूले होते हैं, हर एक कोई महाँ पर जाना पसंद करता है, बच्चे, young बच्चे, adults, roller coaster होते हैं, train की ride होती ह हैं, thrill ride होती हैं, तो इस तरह वहाँ पर बहुत सारी rides होते हैं, आजकल है, amusement park में और अलग-अलग तरह के जूलों में बच्चे enjoy करते हैं, तो बच्चों इस तरह से fun और enjoyment हमारी जीवन का वहतुपून हिससा है, जो हम अलग-अलग तरीकों से लेते हैं, कभी हम music सुनकर, कभी कोई game खेल के, कभी kite flying करके, कभी किसी melee में जाकर, किसी circus में जाकर, तो इस तरह से बहुत सारे तरीकों से हम relax करते हैं, अपने काम के बिच बिच में, I hope आपको ये lesson समझाया होगा, thank you